चालू हो गई, टॉफी मौफी नहीं आईगी और मिठाई आप अब ये बताओ कि राखी कब बन गाई पहले तो ये बताओ राखी किसको बंदी जाती है जम के बोलो जरा सही बोले क्या बोलते हैं वो नाटक में सही पकड़े पिल्कुछ सही बोले किसको राखी बंदी जाती है, रक्षा करने वाले को अब तुमारी बेहन तुमारे साथ चल रही है और तुमारी जिन्दगी में हर पल वो तुमारे साथ दे रही है एक ही नहीं रक्षा करने वाले राखी आप अपनी बेहन को भी बान सकते हो दो बेटीयां आपस में बात कर रही थी मेरा भाई नहीं है गुरू जी में क्या मेरे बुवा के लड़के को राखी बनने जाओंë मैं क्या मेरे मामा के बच्चे को राखी बनने जाओं में क्या उसको राखी बनवाने वाले के मन में नहीं क्योंकि इसके मन में आरहा 500 रुपे देना पड़ेगा उसकी मम्मी के मन में आरहा कपड़े दिलवाना पड़ेंगे पर तुमारे भीतर ऐसा भ्यमुत्पन कर दिया कि राखी के लिए लड़का होना जरूरी है भाई होना श्यूमाहपुरान कता केती है जो तुमारी रक्षा करे राखी उसके हाथ में होना चाहिए तुमारी बहन जरूरी नहीं कि भाई होगा तो राखी बंदेगी है तुमारी बहन तुमारी रक्षा कर रही है राखी बंदी है रक्षा करने वाला पिता भी होता है बेटी अपने बाप के हाथ में भी राखी बान सकती है वो रक्षा करता है भाई रक्षा करने वाला है भाई के हाथ में राखी बान दिये और मेरा गणेश, मेरा शिव, मेरा ओगरदानी, मेरा लड़ूगोपाल, मेरा कृष्णा, मेरा राम जो भगवान तुमारे घर में है राखी उनको भी बांदिये वो तुमारी रक्षा करते है राखी गुरु को भी बांदी जाती है क्योंकि गुरु रक्षा करने वाला होता है मार्ग प्रसस्त करने वाला होता है राखी हमारी जिन्दगी का एक सुख देने वाली राखी हमारी एसा नहीं कि केवल मनुश्य को राखी बनती है आपके गौं माता भी अगर आपके यहां है तो गाई भी तो आपकी रक्षा करने वाली है वो उसकी रक्षा भी हमें करना है और वो हमारी रक्षा करें जिस ब्रक्ष को तुमने बढ़ा करा एक पेड़ को तुमने पाला बढ़ा करा उस पेड़ को तुम अपना बना कर अपना जानकर ब्रक्ष को उस लायक तुमने बना दिया कि दुनिया की रक्षा करेगा उस ब्रक्ष को ऐसा बना दिया कि ये दुनिया का भरन पोशन करेगा तो वो ब्रक्ष भी दुनिया की रक्षा करने वाला है प्रकर्ती से प्रेम करो और पेड़ को भी राखी बान सकते रक्षा करने वाले को राखी जो तुमारी रक्षा करे एक मा अपनी बेटी की अपने बेच्चों की रक्षा करती है ये जरूरी नहीं कि तुम हमारा भाई नहीं है अब हम किसको राखी बांदे हम किसको भाई बनाए हम किसको भाई बनाए हम किसको भाई बनाए हम किसको भाई बनाए जी जी ये भाई बनाने के चकर में धोके में म तो मालूम पड़े वो एक राखी तो बनवाएगा और मालूम पड़े पुरी जिंदगी तेरी बरवात कर दे इसलिए जो घर में हैं बेहन है पुटुम्ब है परिवार है उसमें राखी बांदे बहुत बहुत ब्रम पहला रहे हैं लोग बहुत नाटकों के माद्य हमसे पूल प्रसंग तो छूटी गिया है कब बाद है अब तुम बोलो मेरा निवेदन केवल इतना है तीस तारीक को रात्री में बड़े आनंद के साथ नो बज़े के बाद आपका मन करे आप बाबा का स्मरन करकर बाबा का नाम लेकर वैसे तो शिब का नाम ऐसा है कि वो अजर और अमर है मेरे बाबा का बनाई गई हर घड़ी हर पल हर जण मेरे बाबा का है उसका नाम लेकर रात्री के नो बज़े के बाद आप भगवान की राखी का स्मरन करकर बांदो कोई मला शिब तत्वकुप तेवार कब का है राखी का तेवार कब लिखा है पंचांगों में कलेंडर में तीसतों लिखाना तीसतारीक तो मनाना दिल से मना आनंद के साथ अब किसी ने पूचह कि गुरुजी राखी बानने का तो ठीक है आपने मोरत बता लिए जब मम्मी गुलाब जमुन बनाई वो कब खाए तो निवेदन है जब तुमारी मर्जी पड़े दिन भर राखी में भद्रा है खाने में भद्रा नहीं है तुम तो अच्छे से खाओ दपट के कोई तुम तो दिल से तुमारा दिन भर ऐसा बीतना चाहिए यहसा नहीं कि कि नो बजे के बाद का इंतिजार कर रहा है नो बजे के बाद नो बज के दो मिनिट के बाद करोगे तीन मिनिट के बाद करोगे पांच मिनिट करोगे ना ना राखी का तेवार ठीका मत होने देना राखी भले रात को बंद है पर दिन भर तुमारे चेहरे पर प्रसंदता ह होना चाहिए और मिठाई का आनन्द होना चाहिए दिन भार तुमारे चेहरे पर पर सदाओ कि आज रक्षा बंदन ने नहीं तो तेवार को तुम छोटा करदो शुकुर दो ऐसा नहीं बड़ा अमारा दिन बर तेवार रच्छा बंदन का खो बंजवाई करो अपने जीवन को आनंदित करो और मेरे भोले नात को आप अपना भाई बनाओ मेरे शंकर को अपना रच्छा करता बनाओ मेरा देव अधिदेव महादेव तुमारे से कदम से यही भाव रखते हैं शिवतत्तव की प्रापति शंकर कंभो करो भगवान की भगति करो शिवकिया राधर रातरी को नो बजे के बाद दो तीन मिनीट उपर हो जाए उसके बाद भगवान का बजन करते हुए खूब रक्षा बंदन का ते बार आनंद से मना यह शिवकी भक की को प्राप यह से